अजी स्टुडेंट्स अज जसी अपनी ग्लास प्लस वन इंग्लिश इलेक्टिव दा अथमा ऐसे आ मौदर्न मिरेकल दियां ग्रेमर एक्सराइजिस नंबर 6 अते नंबर 7 विद सलूशन्स डिसकस करांगे इस चैप्टर दी सीरीज दा एसाड़ा पंजमा वीडियो हुएगा तुरेंट्स मैं थे दसना चाहांगा के मैं इस चैप्टर दियां बनाईया हुए हैं पहली यां चार वीडियो दे विच इस चैप्टर दी comprehensive explanation अते अनालसिस डिसकस किती है अते इस चैप्टर दियां exercise नंबर 3, 4, 5, and 6 डिसकस अलड़ी तो अडनल कर चुक किया हैं आते उनादे वीडियो दे विच असी इस चैप्टर दे अन्ड दे विच दिती हुई grammar exercise नंबर 6 जो के match the columns दे नाल सबंदित है अते grammar exercise नंबर 7 जो के fill in the blanks नाल सबंदित है ए दोने असी exercise डिसकस करांगी अते इनादे solutions भी समझांगे Students मैं ए भी कहना चाहांगा के मैं class plus one English elective दे बहुत सारे वीडियो बनाए हुई हैं जिस दे विच पहली तमाही यते दुजी तमाही देता आलमोस सारे वीडियोज कवर दान इना वीडियोज दे विच मैं पहली यते दुजी तमाही दे विच आए chapters दी comprehensive explanation उना दे short answer type questions, long answer type questions अते इना chapters दे अन्ड दे विच दितिया हुई है exercises with solutions सारे कवर किते ने अक्टिव दा playlist दा link प्रवाइड कर रहे हैं जिस्ते जाके तुसी ये सारे वीडियोज प्रापत कर सागते हुँ इस chapter दी series दे पहले वीडियो दे विच असी इस chapter दे अन्ड दे विच आई हुई exercise number 3 दो कवर किता सी जो के pair of conjunctions more than the null related है असी इस दे विच ए देख्या के असी दो वाकांदी comparison नू more than the null कि में दिखा सकते हैं इसे वीडियो दे विच असी fourth exercise नू study किता जिस दे विच असी कुछ phrases study किते जेडे सन has got to अते have got to असी देख्या के एना phrases नू असी English language दे विच किस तरह यूज कर सागदियां ते नदा की मतलब है ता students जेकर तुसी ये वीडियो मिस किता है ता मैं तुनो top right corner ते इस दा link provide कर रहे हैं जिस्ते जाके तुसी ये वीडियो देख सागदियो इस chapter दी series दे दूसरे वीडियो दे विच असी exercise number 5 डिसकस किती जिस विच सानू fill in the blank सी लेकिन उना दे जड़े सानू word दिते गे सी ओहो verb सी गे लेकिन असी उस दे noun form नू fill in the blank दे विच परना सी ता मैं तुनो ये सारी exercise बहुत ही detail दे भी समझाई जिस दे विच सानू दो कॉलम सी जिस दे विच कॉलम A वाले सारे words चैप्टर दे विच आया सी अते कॉलम B दे विच उना words दी explanation सी ये वी मैं बहुत ही तौनो detail दे विच बच्चे समझाई है ता ए वीडियो जे कर तुसी miss किता है ता तौनो मैं टॉप राइट कॉर्णर दे इस दा link परवाइड कर रहे हैं जिसते जाके तुसी ये वीडियो देख सागते हैं इसे चैप्टर दी सीरीज दे तीसरे वीडियो दे विच आसी इस चैप्टर दी comprehensive explanation नूँ स्टाट किता सी जिस दे विच मैं पेज नंबर 73, 74 पते 75 पेज नंबर दा कुछ इसा करवाया सी स्टुडेंट्स मैं प्लस वन आते प्लस टू क्लासिज दे जनरल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियो बनाये होई हान इना वीडियोज नू देखन दे ले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपक सूद लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट वीचाई पहली साइट दे दीपक सूद दे जाके क्लिक करो इस तरह तुसी चैनल ते पहुंच जाओंगे जिते तुसी वीडियोज दे एक सेक्षन देखोंगे वीडियो से क्लिक करो तो अनू मेरियां बनाया हुई है सारियां वीडियोज तो अनू मिल जानगियां इसते तुसी जाके जदो फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ताथ उन्हों क्लास 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जानगियां इसे तरह तुसी बाकी क्लास 11 उन्हादी प्लेइलिस्टे जाके सारियां वीडियोज प्रापत कर सकते हों इसे तरह में Class 11 ते Class 12 दियां Grammar दियां वीडियो लिस्ट बनाई होई है ता ओ सारी यां वीडियो ता उनु प्रापत हो जान गियां ते एक प्लेइलिस्ट English Elective Class 11 दिवी है ते ओस देविश ता उनु सारी आं Class 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जान गियां तॉ में तुनु सारे आनु अपील कारदा है के एक भार तुसी दीपक सूथ लव racism NOT रपींग टेश्ट जरोर विजट करो बिधिशइदे भी एक्सरसाइज है जी एवी वोकयाब्लरी बिसे है्ट अनू समग करते हैं गारी प्र μतार्दण नू कुन आप एने दी नंबरिंग कर लेने हैं, हीमर पहला शबद है, सेकिंड नौड, थर्ड इंस्टिचुशन, फॉर्थ रेकर्ड, फिफ्थ वायलन, सिक्स स्पेल, सेवन डम, एट सेल्फ विल्ड, जे तानू याद होएं, सारे दे सारे वर्ड्स तो अड़े चैप्टर चो आएं इना सारे दे चैप्टर्स दे मतलब अपानू आथा ने, ने दोनू दस्टे होएं, ये चैप्टर्स दे विच्चुई आएं इसे, हीमर दा मतलम है की दस्टे हासी, मखाल, साइंस तो अफ यूमर दा दस्टे हासी ना, जिस बंदेच, हसा ठिठा करन दी, क्वालिटी होए उसे ओदे कोले बेट्ठों तो नो हसाद वे गला ना, पैदा तो अटा आंदा है जी, दा क्वालिटी ओफ बीइंग एबल टू प्रड्यूस लाफ्टर, क्या है जी तो अटा, कि जदो कोई बंदा आस्य में खोल वाली गल करदा है, तो उस क्वालिटी नो अपा की कहने है हुमर, समझा गया है, सेकिंड वर्ड है जी, नौड, नौड दा मतलब हुन्दा है, आगर नी, जदो हैलन केलर अपना सिर्फ होरिजोंटली कर दी सिगी निचे नू, तो अपा केंदे सी के उसने नौड किता है, तो नौड दा मतलब है, निच्चो सेकिंड है देखो, अला पंजाबी चापा इंस्टियूशन की कहने है, संगठन, सकूल च पढ़ दे हो, या कॉलेज च जाने हो, एक इने इस्टियूशन है, लास्ट वाला विल्कुल, अपले सच एज़ा स्कूल, आ होम, और और ओल्ड टीपल, रन फोर अ पब्लिक परपस, आउं तो रते ही कजे ह जड़ी के लोकां देली बनी हुंदी है, जित्थे के हर कोई आ सकता है, तासी उसनूँ इंस्टियूशन कहा देने है, पौर्थ है जी रेकर्ड, जिन्हों तुसी पंजाबची रिकार्ड कहा देने है, उपरों सेकेंड, अ रिटन एकाउंट ओफ एक्ट्स और इवेंट्स जदो आपका किसे कटना दा कोई वेरवा लिख दे, रिटन एकाउंट लिख दे, तासी उसनूँ की कहने है कि आपका रिकार्ड रख ले, एककाल दा त्यान करो, रेकर्ड दे अगे ब्रेकेट दे विच एन पाया है, किदा मदलब की है, इट्सा नाउन, उन तुसी देखो तो वी जड़ा नाउन है, ओदे स्पैलिंग भी आही ने, R-E-C-O-R-D, जी आपका वर्व वाले देखिये, जिन्हों आपका पंजाबिच कहने है, रिकार्ड रखना, ओदे भी स्पैलिंग आही ने, R-E-C-O-R-D, दोलना दे स्पैलिंग से ही मैं, लेकिन बोलना ज़ पर रेकर्ड, जी कहने है, रेकर्ड, जीड़ा वर्व अला है, उसनों आपका कहने है, रिकार्ड, रेकर्ड, रिकार्ड, रिकार्ड, उन्हें पननंसियेशन है, इंग्लिष, अगला है जी वाइलन, आप मुजिकल इंस्ट्रूमेंट है, जी यह है, वाइलन, सारे ने देखिय स्पेल्ट वर्ब दियां फॉर्म जुन दिया ने जड़ा मैं पहला बोल्या थी नेम और राइट दा लेटर्स ऑफ़ वर्ड इन देर राइट ओडर जो अपा किसे वर्ड दे लेटर्स नूं सही तरिक्के ना लिखिये ता उसे यह उसनों कहने है स्पेल्ट बहुत वरी आया है चैप्टर च्छ डंद मतलब की बहुत दस्या थी मैं जड़ा बोलनी साथ नौट अबल टू टॉ टॉक सेल्फ विल्ड की दस्या थी मैं सेल्फ विल्ड दा मतलब के दो गल्ला सिगियां जित्धी कहिया है के जोग कम मनच तार लिया तो तार लिया、 कर नहीं करने है कर दो पर नथी कहले है सेल्फ विल्ड की देटर्मनेटव के मनच करना था कॉछ घॉत सेल्फ विल्ड visit जल्फ विल्ड तो यह जड़ी छेमी दी B exercise दीजी, यह वोकैबलरी बिल्डिंग दी exercise दी, वोकैबलरी बिल्डिंग दी exercise दी क्यों रखे हैं जन्दियाने, तांके तो आटी vocabulary अच्छी बने, तो अनू नवे नवे words पता चलन, यह सारे chapter A column दे, तो आटे chapters चाहे सिगे, मैं तो आटनू ने न कई exercise देखो, A है, B है, C है, D है, जे तुसी याद करो, तो आटनू हर chapter चे, यह एंड दे विच्छे, फिल इंदी ब्लैक सांदियान, किसे चार होंदीयान, किसे चार होंदीयान, किसे चार होंदीयान, इना दी खासियत है न exercise दी, तो खासियत है, कि तुसी कोई भी exercise चकलो, ओदे जड़े तो आनू words दिते हुए है, उपर, देखो, मैं B चकी हुए है, तब B exercise दे जड़े उपर words दिते हुए है, particularly, imitate, welfare, kind of, suitable, exact, benefit, reveal, positions, created, इस सारे words कित हो है ने, इस सारे words चैप्टर चो है ने, इना दे मतलब मैं तो आनू चैप्टर चे करवा चुक्या है, दस चुक्या, हो साथ है ना, चो कई words glossary चवी हुए हूँ, जड़े मुरे दिती हुए है, इना exercise दे मतलब ए हुंदा है, कि तुसी जड़े words सिख ले, की तो आनू, ओहो words हो, और sentences दे विच्छी यूज़ करने आ देने, तो ये मतलब पता होगा, फिर अपा यूज़ कर पा बाकी मैं तो नू guide करदा होना है कि तुसी बाकी दिया एक्ससाइजिस भी करो, चार एक्ससाइज भी एक्साइज़ देना होना है, हरवर यहीं करदा होना है, ज़िए मैं फिर कहना होना है कि बाकी दिया तिन्हे एक्ससाइज भी तुसी आप करो, if you have any problem, you can ask me for any help, तुसी म the owners of the shop factory have started a school for the dash of your workers children, और शोट नौगे व्लाप नौगे, उटो मितलब मालग नौगे, चाम करने वाले वाले वर्करां दे बच्चियां देले, एक्स्कूल चलाय ए, उट्ची नौगे, चालाय ए, कालाय ले, for the dash of लायली, लायली चलाय आएजाय न, and their families उनना दिया होर भी बहुत सारी है स्कीमा ने वर्करा दिया आते उनना दी फैमिलियां दे लई तो शब्द हैं जड़े पहले चाह रहे ले प्लाई इंग्रिश की दस्ती सी मैं जी किसमों जागे हूँ वेलफेर पहली खाली था चाह रहे है जी वेलफेर दा मतलब किंद जी प्लाई इननने स्कूल चलाया है अठे फैमिली दे वर्कर्स अठे वर्कर्स थे उनना दी फैमिली दे लाब दे ले बैनेपिट शबश बैनेपिट आउ उनलेगी दुझे जी मतलब पहली खाली थां दे दूसरे से benefit आओ करे होंगे ता कोई ओक्खे नहीं हैंगे benefit दा मतलूब क्योंदा love parrots can be taught to dash human speech parrots क्यों दे है तोते तोते आनू dash human speech दे लिए taught किता जा सकता है सखाया जा सकता है human speech दी नकल करन दे लिए तुसी जो बोर रहे हो तोता ओही बोल दे है की हो रहे है Helen Keller जो ओधी teacher ओधी finger फटफट के हथेलियां ते draw कर रही थी sign language, sign symbols ओही ओधी draw कर रही थी की कर रही थी copy कर रही थी, नकल कर रही थी नकल दी English की दस्तिता नो imitate Shakespeare the great English poet has dash many wonderful characters in his plays Shakespeare दा नाम तुसी बटा जान दे हूँ पंजाबी दाजना है Shakespeare जड़ा साठे English दा पोईट है उसने अपने नाटकां दे विच्च बहुत ही wonderful characters बहुत ही अदपुत पतर बनाए सी created created दा मतलब क्यों दा जी बनाऊना तोई चीज नू बनाऊना उन्हें पतर बनाए अपनी प्लेज दे विच्च fourth है जी at night we can tell r without a watch by looking at the dash of the stars in the sky असी समा दस साग दे है we can tell r r दा मतलब है थे कि या जी समा असी समा दस साग दे है बीना कडी देखे सिरफ सकाए दी stars दी डैश देखे किया हुगा जी position किथे का खड़े ने सितारे तब पहले ची आओगा जी positions positions दा मतलब किया है स्थिती फिर अगे भी है केंदे but we need a watch to tell the dash time पर केंदे सानू सही समा दस संदे ले समा आसी रेखो रापजा समा दा साग दे सितारे नू देखे भी ग्यारां के बज़े होणगे एक बज़े होगा एदा दसा दे साड़े ग्यारां बज़े ने सवा ग्यारां बज़े ने पूरा समा exact time फिफ्त है जी ट्राफिक ओंदा मेन रोड्स इन आवर सिटीज वेरी हैवी दीज डैश ड्यूरिंग आर्स वेन पीपल गो तू और रिटर्न फ्रॉम देर प्लेसिज और वर्क साड़ियां जड़ियां मुख रोड्स ने ओना ते ट्राफिक साड़े शेरां च बहुत ज़्यादा हैवी हो गया इन दीन अच डैश ड्यूरिंग आर्स जदो पीपल अपने कमा तो या तक करे जा रहे हूं देने या कर तो कमती जा रहे हूं देने तक केड़े आर्स दी ग परांच जदों लोकी तो कमते जा रहे हूं देने या कम तो करे जा रहे हूं देने उससरे में ट्राफिक बहुत ज़्यादा हैवी हूं दी है तिक सत है जी शैला एक कम एंड सी यू तुमारो मॉर्निंग एट नाइन ओकलो कॉस्टिन बुच्छा जा रहे हैं केंदे की मैं कल नौ वजे स्वेरे तो नौ आके मिल सख़द हैं अंसर है जी प्लीज कम एट सेवन ओकलो क्लोक नहीं मतलब एं कह रहे है के सत वजे आई हो नाइन ओकलोक मेरे लिए सही नहीं है आई विल बी गेटिंग रेड़ी फोर ओफिस देन मैं उसमें ओफिस दे लही त्यार हो र चाइनीज दी डैश राइटिंग विद्धा पिक्चर जडी पिक्चर देनाल हुंदी है जो के जिस्तो था नू शबत पता लग दे एक तरादी राइटिंग हुंदी, sign of, एक तरादी राइटिंग है चाइनीज दी, जड़ उसी चाइनीज देखों, तो देच अपने ABC अगला तोड़ा जड़ा सेंटेंस है, तोड़ा सोराब रुस्तम वाले चू आया है, तनी में दी नोट डैश टू रुस्तम देटा सन वास बाउन टू हर, तनी में ने रुस्तम नू नहीं डैश दस्तिया, के उना देख बेटा हुए है, किया हुगा जी, रिवील जाहिर जाहिर करना जी, जाहिर करना जी, जाहिर करना, समझ आ गया, फिल लिन दा बलैंक्स के वें करी दिया ने, तनी नाल जी अपनी एक्ससाइज खतम हुँदी है, दो एक्ससाइज दिज आपां कार गया, असी अगे भी इस चैप्टर नू कॉंटीनू करांगी, जेकर तो मैं सक्रीन दे ओपर इस चैप्टर ना रेलेटेड, अते होर बहुत सारे वीडियो दे लिंक प्रवाइड कर रहे हैं, फिर मिल दियां जी, तन वार